तो दोस्तों, जो आज बात करूंगा वो RRB NTPC के बारे में बात करूंगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं और जो ये प्रोटेस्ट चल रहा है उसमें जो भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी घटनाएं हुई हैं, सबके बारे में बात करूंगा। और मेरे चैनल पर बहुत सारे स्टूडेंट हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाना उचित समझा। यहाँ पर एनटीपीसी और ग्रुप डी का ये प्रोटेस्ट चल रहा है। मेन जो है यूपी और बिहार में ये प्रोटेस्ट देखने को मिला। यहाँ पर कुछ वायलेंस भी हो गया था, जैसे कि ट्रेनों में आग लगा दी गई, पत्थरबाजी की गई और तोड़-फोड़ के वीडियो जो है सामने नज़र आए। यहाँ पर एक तरफ जो है 26 जनवरी का झंडा लहरा रहा था और दूसरी तरफ एक वीडियो वायरल हो रही थी जिसमें दिखाया गया था कि एक ट्रेन में आग लगी हुई है और तोड़-फोड़ के वीडियो भी वायरल हो रहे थे। इसके बाद खान सर सहित बहुत सारे टीचर्स पर एफआईआर की गई, स्टूडेंट पर एक्शन लिए गए, कई छात्रावासों से स्टूडेंटों को अरेस्ट किया गया, उन पर लाठीचार्ज की गई। तो इस प्रोटेस्ट के मेन रीजन क्या थे उसके बारे में बात करूंगा। तो एक जो मेन कॉमन समस्या समझ में आती है वो है अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि बेरोजगारी। लेकिन ये जो एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी का जो प्रोटेस्ट चल रहा है, इनकी इंटरनली प्रॉब्लम क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि RRB NTPC क्या होता है। तो यहाँ पर इसका जो फुल फॉर्म होता है वो railway requirement board non technical popular category होता है। यहाँ पर ये एक आरआरबी का ही उपक्रम होता है। अगर बात करें कि इसमें कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं, डेजिग्नेशन क्या होती है, तो यहाँ पर train assistant, traffic assistant, goods guard, junior clerk, time keeper और स्टेशन मास्टर की ये पोस्ट होती हैं। इनकी अलग-अलग लेवल होती हैं, 2 से लेके 6 तक ये लेवल की नौकरी होती हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्थ से लेके ग्रेजुएशन तक होती हैं। और यहाँ पर सैलरी की बात करें तो 19,000 से लेके 35,000 तक इनकी सैलरी होती है। तो ये तो एक बेसिक जानकारी हो गई। मेन चीज़ ये है कि क्या प्रॉब्लम आ गई थी, तो इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि ये जो एग्ज़ाम है एनटीपीसी का, ये 2019 में करवाना था, लेकिन कोविड की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था और ये पोस्टपोन होते होते 2020 तक पहुंच गया। फिर इसके बाद 28 दिसंबर 2020 से लेकर 31 जुलाई 2021 तक 7 स्टेज में ये एग्ज़ाम करवाया गया, यानी कि इतना टाइम एग्ज़ाम होने में लगा। और ये जो एग्ज़ाम हो रहा था वो 35,277 वैकेंसी के लिए हो रहा था और इसमें जो फॉर्म भरे गए थे वो 1.4 करोड़ भरे हुए थे। खैर एग्ज़ाम को करवा लिया गया, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरे हुए थे इसलिए ये टाइम लग गया।
और इसके बाद 15 जनवरी 2022 को इसका रिजल्ट आता है। जब इसका रिजल्ट आता है तो मेन प्रॉब्लम यहीं से शुरू होती है। यहाँ पर एनटीपीसी सीबीटी 1 का ये एग्ज़ाम था, लेकिन यहाँ पर इतने सारे लोग थे। अब यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया जाता है, यानी कि अगर पैंतीस हज़ार वैकेंसी है तो इसके 20 गुना लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया जाता है। 7 लाख लोगों को यहाँ पर सीबीटी 2 के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि इन 7 लाख लोगों में कोई कोई स्टूडेंट ऐसे थे जिनका नाम 2 बार, 3 बार या फिर 4 बार भी आया है, क्योंकि ये अलग-अलग लेवल की पोस्ट थी और यहाँ पर मल्टीपल पोस्टों के लिए उनको सिलेक्शन दिया गया था, यानी कि एक इंसान को 3 बार सेलेक्ट किया गया था। तो इस तरह से कुल जो है 3,80,000 स्टूडेंट ऐसे थे जो सीबीटी 2 के लिए शॉर्टलिस्ट हुए थे। 7 लाख होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में वो 3,80,000 थे, क्योंकि उनका नाम 2 बार 3 बार आ गया था। तो मेन ये एक प्रॉब्लम हो गई। दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि यहाँ पर 12th और ग्रेजुएशन वाले जो बच्चे थे उनसे एक सिंगल एग्ज़ाम ले लिया गया, यानी कि जो ग्रेजुएशन वाला बंदा है, जो ग्रेजुएशन वाला स्टूडेंट है, वो ज़्यादा टैलेंटेड होता है 12th वाले के कंपेयर में। तो यहाँ पर जो कंपटीशन है वो 12th वाले को ज़्यादा पड़ जाता है और ग्रेजुएशन वाले को ये जो एग्ज़ाम हो रहा है वो ब-, काफ़ी सिंपल पड़ जाता है। और तीसरी प्रॉब्लम ये थी कि जो ये कट ऑफ गया था, इस एग्ज़ाम का जो कट ऑफ गया था वो 12th वाले के लिए हाई था और ग्रेजुएशन वाले को लो था। तो यहाँ पर डबल बेनिफिट ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट को मिल गया था। तो ये सारी प्रॉब्लम लेके एनटीपीसी वाले जो छात्र हैं वो सड़कों पर उतर आए और अपना जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब यहाँ पर ये जो स्टूडेंट एनटीपीसी वाले जो भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, अपने मोबाइल पर भी देख रहे थे कि रेलवे कब हमारी बातें मानता है, कब नोटिफिकेशन आता है। लेकिन एनटीपीसी का नोटिफिकेशन तो नहीं आया, नोटिफिकेशन आता है रेलवे ग्रुप डी से। और रेलवे ग्रुप डी से क्या नोटिफिकेशन आता है वो आप ज़रा सुन लीजिए। रेलवे ग्रुप डी में अभी तक केवल एक एग्ज़ाम होता था, सीबीटी 1 होता था, लेकिन नोटिफिकेशन ये आता है कि अब हम सीबीटी 2 भी इस एग्ज़ाम में लेंगे। और ये जो नोटिफिकेशन आता है ये एग्ज़ाम के केवल एक महीने पहले आता है। इसका मतलब जो भी ग्रुप डी के स्टूडेंट थे उनको बिल्कुल भी टाइम नहीं दिया जाता है अपनी प्रिपरेशन करने के लिए। तो ऐसे में जो है छात्र जो है काफ़ी भड़क गए और उन्होंने देखा कि जो एनटीपीसी का प्रोटेस्ट जो है चल रहा है, तो उसी प्रोटेस्ट में आरआरबी ग्रुप डी के छात्र जो है शामिल हो गए और फिर ये प्रोटेस्ट जो है काफ़ी बड़ा हो गया।
इसी दौरान कुछ घटनाएं भी हो गई जिसमें ये ट्रेन जलने की वीडियो भी सामने आई और कुछ तोड़-फोड़ के वीडियो भी सामने आए। और फिर इसके बाद जब पुलिस ने एक्शन लिया तो कुछ ऐसे वीडियो सामने आए जिसमें पुलिस ने भी काफ़ी लाठीचार्ज की है, हॉस्टल में घुस घुस के छात्रों को पकड़ा है और उनकी पिटाई भी की है। खैर, इस घटना में कुछ पुलिस वालों को भी सस्पेंड किया गया है और फिर इसके बाद खान सर और छह दूसरे टीचरों पर एफआईआर भी दर्ज हुई है और फिर पीएमओ और रेलवे बोर्ड की जो है मीटिंग भी हुई है। फिलहाल ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।